हेलो दोस्तों, कैसे हैं आप? आज मैं आपके लिए लाया हूं 2012 में रिलीज हुई मूवी वुमेन ऑफ डे। मैंने इस मूवी के कैरेक्टर्स के नाम बदल दिए हैं। आपको मेरा explanation अच्छा लगे तो मेरे चैनल को सब्सक्राइब, लाइक, फॉलो ज़रूर करें। इस मूवी की शुरुआत एक जेनी नाम की लड़की से होती है, जिस जो एक राइटर होती है। वो राइटिंग के लिए सुनसान जगह की तलाश करती है। वो एक ब्रोकर से मिलती है। वो उसको एक घर का एड्रेस देता है जो शहर से थोड़ा दूर होता है, और जेनी एड्रेस को लेके वहाँ से अपनी गाड़ी से निकल जाती है और एक फ्यूल स्टेशन पंप पे जाके गाड़ी को फ्यूल कराती है। फ्यूल भर जाने के बाद जेनी वहाँ पे सैम नाम के लड़के से एड्रेस कंफर्म करती है। वो उसे एड्रेस बता देता है और उससे फ्लर्ट भी करता है। जेनी मुस्कुराती है और उसे इग्नोर करके जा रही होती है। तभी सैम के दोस्त उस पर हंसते हैं। जेनी सॉरी बोल के वहाँ से चली जाती है। वो अपने घर पहुँचती है। उसे घर बहुत अच्छा लगता है। वो वहाँ पे नेचर का आनंद भी लेती है। शाम के समय जब वो वाइन पी रही होती है तब वहाँ पे कुछ आहट होती है। वो जाके देखती है कि वहाँ पे कुछ केमिकल्स के डब्बे रखे हैं। फिर वो आके दोबारा से वाइन पीती है। वाइन उसके कपड़ों पे गिर जाती है। वो उन्हें वॉश करने के लिए जाती है, तभी वहाँ उसकी कोई पिक्चर खींच लेता है। जेनी जंगल में वॉक करने के लिए जाती है। जब वो वॉक कर रही होती है तो उसको वहाँ पे एक घर दिखता है। वो उसे जाके देखती है तो वहाँ कुछ हथियार रखे होते हैं। वहाँ से वो लौट आती है। अपने घर में आके जब वो वॉश बेसिन का नल खोलती है तो उसमें गंदा पानी आ रहा होता है। वो प्लम्बर को फ़ोन करती है। प्लम्बर को फ़ोन करने के बाद फ़ोन पानी में गिर जाता है, वो ख़राब हो जाता है। प्लम्बर उसके घर पे आता है। वो लड़का थोड़ा एबनॉर्मल होता है। वो उसको किस कर लेती है और वहाँ से प्लम्बर चला जाता है। जंगल में सैम और उसके दोस्त मछली पकड़ रहे होते हैं। तभी वहाँ पे वो एबनॉर्मल लड़का भी आ जाता है और वो उनसे कहता है, जेनी ने मुझको किस किया था। सैम को ये बात बहुत बुरी लगती है क्योंकि जेनी ने सैम को भाव नहीं दिया था। तभी उसका दोस्त उसे रात में खींची हुई फ़ोटो दिखाता है। सैम के अंदर का जानवर जाग जाता है। वो कहता है, अब मैं इसको नहीं छोड़ूंगा, और कहता है कि ये अकेली यहाँ पे क्यों रह रही है, ये भी इसीलिए रह रही है क्योंकि किसी के साथ कुछ भी कर सके। फिर दूसरे सीन में जेनी अपने फ़ोन को चेक कर रही होती है। फ़ोन ख़राब होता है, तब वो सो जाती है। उसे कुछ आहट सुनाई देती है। वो घर से बाहर निकलती है, जंगल की तरफ जाती है। वहाँ एक आवाज़ सुनाई आती है। वो डर के अपनी घर की तरफ भागती है तो वहाँ एक चिड़िया मरी हुई मिलती है। फिर वो देखती है कि उसके लैपटॉप पे तीनों लड़कों की फ़ोटो होती है जो गैस पंप पे थे। तभी वो तीनों लड़के केबिन में घुस आते हैं। सैम का दोस्त वीडियो बना रहा होता है और दूसरा दोस्त उसके अंडरगारमेंट्स सूंघ रहा होता है। तभी सैम उस एबनॉर्मल लड़के को अंदर ले आता है और कहता है कि तुमने इसको किस किया था और मुझे इग्नोर किया था, आज मैं तुम्हें नहीं छोड़ूंगा। सैम उससे बहुत ज़्यादा बदतमीजी करता है। जेनी कहती है तुम प्लीज़ यहाँ से चले जाओ, मैं तुमसे रिक्वेस्ट करती हूँ। सैम कहता है तुम्हें ड्रिंक करनी पड़ेगी। वो उसको ज़बरदस्ती ड्रिंक कराता है। जेनी डरी हुई होती है तो वो ड्रिंक कर लेती है और उनसे रिक्वेस्ट करती है कि तुम प्लीज़ यहाँ से चले जाओ, लेकिन सैम नहीं मानता और उसके दांतों तोड़ दूंगा और कहता है मेरी बातें मानो वरना तुम्हारे साथ बहुत ही बुरा होगा। फिर वो गन निकालता है और उसके मुंह के पास ले जाता है और कहता है इसको ऐसे चूसो जैसे तुम मेरा प्राइवेट पार्ट चूस रही हो। उसका दूसरा दोस्त उसके मुंह में बियर की बोतल डाल देता है और वो भी उससे ऐसे ही करने को कहता है। जेनी के हाथ में बियर की बोतल पड़ जाती है। वो उसके दोस्त के पैर में मार के वहाँ से जंगल की तरफ भागती है। जब वो जंगल में भाग रही होती है तब वहाँ पे उसको एक पुलिस वाला और वो ब्रोकर मिलता है जिसने उसको घर दिलाया था। वो उसे अपने घर सुबह ले जाती है, तब तक वहाँ से वो लोग वहाँ से निकल चुके होते हैं, लेकिन वो लड़के वहाँ से जा चुके होते हैं। पुलिस वाला जिसका नाम ली होता है वो जेनी से ही सवाल पूछता है कि तुम यहाँ अकेली क्या कर रही हो, तुम्हें यहाँ अकेला नहीं होना चाहिए। जेनी कहती है कि मैं एक स्क्रिप्ट राइटर हूँ और अपनी स्क्रिप्ट लिखने के लिए यहाँ पे आई थी। ली कहता है मुझे तो तुम पे ही शक है कि तुमने उन्हीं लड़कों को बुलाया होगा, और वो उसको गलत तरीके से टच करता है। तभी वहाँ पे वो तीनों लड़के आ जाते हैं। जेनी समझ जाती है कि ली भी उन्हीं के साथ मिला हुआ है। ली भी उससे बहुत बदतमीजी करता है, उसके मुंह में गन डाल देता है। जेनी बंदूक हटा के ली में एक थप्पड़ देती है। फिर ली जेनी में थप्पड़ देता है और सैम उसे पीछे से पकड़ लेता है, कहता है अब हम सब इसके साथ रेप करेंगे, और एक चाकू से उसकी पैंट भी निकाल देता है और कहता है अब तुम डांस करो। जेनी डरी होती है तो वो डांस भी करती है। सैम उसे बाल पकड़ के ज़मीन पर डाल देता है और उसको बहुत बुरी तरह मारता है। जब उसे वो टॉर्चर कर रहा होता है तो सब बड़े मज़े लेते हैं, उसे उसके दर्द से कोई मतलब नहीं होता। सैम और सैम के दोस्त उसके दोनों हाथ पकड़ लेते हैं और उस एबनॉर्मल लड़के से कहते हैं कि पहले तुम इसका रेप करो, और एक लड़का उसकी वीडियो बना रहा होता है। तभी ली के घर से फ़ोन आता है। ली कहता है इसकी आवाज़ बंद करो।
वो एबनॉर्मल लड़का उसका गला पकड़ के उसकी आवाज़ बंद कर देता है। ली थोड़ी देर फ़ोन पे बात करने के बाद फ़ोन काट देता है। जो एबनॉर्मल लड़का होता है वो उसका बहुत बुरी तरह रेप करता है। इसे देख के सैम बहुत मज़े लेता है। जब वो रेप करके हटता है तो जैनी हिल भी नहीं पाती। फिर वो धीमे से उठ के जंगल की तरफ जाती है। जब वो धीमे धीमे चल रही होती है तभी वहाँ पे सैम और उसके सारे दोस्त आ जाते हैं और सैम उसका गला पकड़ के उसको नीचे ज़मीन पर डाल देता है और उसकी शर्ट भी निकाल देता है। जो कैमरे से रिकॉर्ड कर रहे होते हैं उसको उसके सामने रख देते हैं और कहते हैं, देख अपने आप को। जेनी सैम से बार बार माफ़ी मांग रही होती है, लेकिन उसे उसकी माफ़ी से कोई मतलब नहीं होता। सब लोग उसके साथ एक एक करके रेप करते हैं और जब वो रेप करके हटते हैं तो उसकी बॉडी पे बहुत सारी इंजरीज हो जाती हैं। जब वो धीमे से उठ के जंगल की तरफ जा रही होती है तभी वहाँ बीच में एक नदी पड़ती है। ली उसको गोली मारने ही वाला होता है, तभी वो पानी में गिर के अपनी जान दे देती है। ली कहता है, उसे ढूंढो वरना हम सब फंस जाएंगे। और सैम के दोस्त उसे नदी में ढूंढते हैं, लेकिन उसकी बॉडी कहीं नहीं मिलती। ली कहता है, जब तक उसकी बॉडी मिल ना जाए तब तक उसको ढूंढते रहो और कहता है, मैं जाके सबूत मिटाता हूँ। जो वीडियो रिकॉर्ड हो रही होती है, ली उस वीडियो को भी तोड़ देता है और उसको गालियाँ बकता है कि यही सबूत हमें फंसा देंगे, और जाके उसके कपड़े, डायरी सारी चीज़ें जला देता है। जो एबनॉर्मल लड़का होता है वो उसी के बारे में सोचता रहता है कि ये मैंने उसके साथ गलत किया था। फिर ली अपने घर जाता है, वो अपनी बेटी और बीवी से मिलता है। कमाल की बात है कि उसकी भी एक बेटी थी, फिर भी वो दूसरी लड़कियों के साथ रेप करता है। फिर वो उस ब्रोकर से जाके मिलता है और कहता है कि जिस लड़की को तुमने घर दिया था वो तो पहले से ही बहुत ज़्यादा खराब और बुरी लड़की थी, वो तो वहाँ से भाग गई। वो एबनॉर्मल लड़का जेनी के बारे में सोचता रहता है। सैम के दोस्त जेनी को पूरे जंगल में ढूंढते रहते हैं, लेकिन वो उन्हें कहीं नहीं मिलती। वो एबनॉर्मल लड़का उसी के बारे में सोचता है और कहता है, मैंने जेनी के साथ बहुत बुरा किया है। फिर एक बार वो जेनी को देखता है और डर जाता है। तभी ली के पास उस ब्रोकर का फ़ोन आता है और कहता है, जेनी को ढूंढता हुआ एक लड़का आया है, लेकिन वो उसे नहीं मिली। फिर सैम का दोस्त उसके पास भागता हुआ आता है और कहता है, एक वीडियो गायब है जिसमें जेनी का रेप शूट किया था। सैम उसे बहुत मारता है। सैम रात में अपने घर पर ड्रिंक कर रहा होता है, तब उसे एक दस्तक सुनाई देती है। फिर वो अपने दरवाजे पे जाता है और चेक करता है तो वहाँ एक चिड़िया मरी पड़ी होती है। वो उसे लात मार के वहाँ से फेंक देता है। फिर वो गन लेके अपनी जंगल की तरफ जाता है चेक करने के लिए, लेकिन वहाँ उसे कोई नहीं मिलता। फिर वो अपने घर की तरफ लौट आता है, तभी देखता है कि जैनी की चप्पल वहाँ पड़ी हुई है। वो दोबारा जंगल की तरफ जाता है और चेक करता है, फिर उसे जैनी के बैंड मिलते हैं।
दूसरे सीन में ली के घर पे कोई वीडियो कैसेट छोड़ गया था। ली की वाइफ कहती है कि ये हमारे वीडियो प्लेयर में सेट नहीं हो रही है, तुम चेक कर लो। जे ली समझ जाता है कि ये तो वही वीडियो है जिसमें जेनी का रेप कैद हुआ था। फिर वो उन सबसे जाके दोबारा मिलता है और उन्हें कहता है, सैम अपने दोस्तों से कहता है कि शायद जेनी अभी ज़िंदा है, वो हमें डरा रही है। तभी वहाँ पे ली आ जाता है और कहता है, सालो ये कैसेट मेरे घर तक पहुँच गई, अगर जेनी ज़िंदा है तो हम सब फंस जाएंगे, जल्दी से जल्दी उसको ढूंढो और मार दो। दूसरे सीन में वो ब्रोकर वहाँ पे जंगल में बैठा होता है, तभी वो ली को दिखाता है। ली उस ब्रोकर में गोली मार देता है और वो ब्रोकर मर जाता है। दूसरे सीन में वो एबनॉर्मल लड़का अपने घर में सीढ़ियों पे चढ़ रहा होता है तो वो सीढ़ियों से गिर जाता है और बेहोश हो जाता है। फिर जेनी को दिखाया जाता है जो एक सोफे पे बैठी होती है। वो एबनॉर्मल लड़का उसके पास आता है और उसको अपने गुनाह की माफ़ी मांगता है। जेनी उसके सर पे हाथ फिराती है और उसके गले में रस्सी बांध के बेहोश कर देती है और उसको घसीटती हुई कहीं और ले जाती है। तभी दूसरे सीन में दिखाया जाता है कि सैम के दोनों दोस्त जेनी को ढूंढ रहे होते हैं। तभी उनको एक जंगल में आवाज़ सुनाई देती है। वो दोनों अलग हो जाते हैं। उनमें से एक लड़का जेनी को देख लेता है। जेनी उसे अपनी तरफ बुलाती है और उसके पास जाता है। तभी एक ट्रैप में वो फंस जाता है और वो आवाज़ लगाता है। फिर दूसरा लड़का भी वहाँ पे आ जाता है। जेनी उसके सर में बेसबॉल के डंडे से वार करती है और वो बेहोश हो जाता है। फिर वो दू, दूसरे के सर में भी वार करती है और वो भी बेहोश हो जाता है। और दोनों को बेहोश करने के बाद वो एक को टब में बांध देती है जिसमें पानी नहीं होता और दूसरे को वो एक पेड़ से बांध देती है। रेप करते समय जैसे उसकी वीडियो बना रहे थे उसी तरह वो भी उनकी वीडियो बनाती है। एक मरा हुआ चूहा उसके मुंह में घुसड़ देती है और उसकी पलकों को वो एक पेड़ से बांध देती है। फिर वहाँ से चली जाती है पहले वाले के पास। फिर वो टब में पानी छोड़ देती है। तब वो लड़का उससे सॉरी बोल रहा होता है, लेकिन सॉरी से क्या होता है, उसे तो अपना बदला चाहिए था और उसको उसी तरह डुबाती है जैसे उसने उसको डुबाया था। फिर वो दोबारा उसी पेड़ वाले के पास आती है और एक मरी हुई मछली उसके वो उस टब वाले के पास लौट के आती है और जिसमें पानी भरा होता है उसमें वो एसिड डाल देती है। वो सॉरी बोलता है लेकिन वो उसे माफ़ नहीं करती। वो नीचे डंडी लगी होती है उसे वो खिसका देती है जिससे उसका बैलेंस बिगड़ जाता है और वो तेजाब में जाके गिर जाता है। दूसरे सीन में दिखाया गया है कि जिस लड़के को उसने पेड़ से बांधा होता है उसकी आंखों को चील कौए खा रहे होते हैं और ये सब वो रिकॉर्ड होते हुए देखता है। जब वो टब वाले लड़के को उठा के देखती है तो उसका पूरा चेहरा जल चुका होता है, वो वहाँ मर जाता है। और दूसरे सीन में पेड़ से बांधा हुआ लड़का भी मर जाता है। सैम अपने फीलिंग पॉइंट पे होता है, तभी वहाँ पे एक हॉट लड़की समझ के बातें करने जाता है। तभी वो देखता है ये तो जेनी है। जेनी उसके सर पे एक रॉड मार के उसे बेहोश कर देती है और उसे एक जगह ले जाती है, उसको बाँध देती है और उसके साथ वही करती है जो उसने जेनी के साथ किया था। जेनी सैम के सारे दांत तोड़ देती है और उसकी गन निकाल के उसके मुंह में डाल देती है। एक धारदार चाकू से उसका प्राइवेट पार्ट काट देती है और प्राइवेट पार्ट को उसके मुंह में घुसेड़ देती है। सैम धीमे धीमे करके मर जाता है। दूसरे सीन में जेनी ली के घर जाती है और उससे फ़ोन पे बात करती है। ली उसकी आवाज़ सुन के डर जाता है। जेनी ली की बेटी को ले जाती है। ली उसको ढूंढता हुआ जंगल में पहुंचता है, लेकिन वो उसको नहीं मिलती। फिर जेनी उसके सर पे वार करती है, उसको बेहोश कर देती है और उसको एक जगह ले जाती है। उसको वो बांध देती है और उसकी गन को उसके पिछवाड़े में घुसड़ देती है और कहती है, तुम एक पुलिस वाले थे और तुमने अभी मेरे साथ वही सब किया जो उन लोगों ने किया, ये तुमने सही नहीं किया और इसकी तुम्हें सज़ा मिलेगी। और उस गन को वो उसके आगे पीछे कर रही होती है। उस गन के ट्रिगर को वो एक रस्सी से बांधती है। के दूसरे हिस्से को वो उस एबनॉर्मल लड़के के हाथ में दे देती है। एबनॉर्मल लड़के को जैसे ही होश आता है तभी एक फायर होता है और वो गोली उस ली के पिछवाड़े को फाड़ती हुई उसके मुंह से निकलती हुई उस एबनॉर्मल लड़के में लगती है और ये मूवी वहीं पे जाके ख़त्म हो जाती है।